हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
नमस्कार, quick news प्रोग्राम में आपका स्वागत है। टॉपिक है हाथी दांत के व्यापार पर भारत का रुख पहले की तरह नहीं रहा। हाल ही में cites की कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज के 19वें सम्मेलन में हाथी दांत के व्यापार के प्रस्ताव को मतदान के लिए रखा गया था, जिसे खारिज कर दिया गया। नामीबिया, बोत्सवाना, दक्षिण अफ्रीका और जिम्बाब्वे ने हाथी दांत के नियमित और नियंत्रित व्यापार की अनुमति देने के प्रस्ताव को कॉप 19 में रखा था। भारत ने इसके खिलाफ पहले की तरह मतदान न करने के बजाय मतदान से दूर रहने का फैसला किया। गौरतलब है कि उन्नीस सौ नवासी में अंतर्राष्ट्रीय हाथी दांत व्यापार पर विश्व स्तर पर प्रतिबंध लगा दिया गया था। इसके साथ ही अफ्रीकी हाथी आबादी को cites की सूची एक में डाल दिया गया था। हालांकि उन्नीस सौ संतानवे में नामीबिया, बोत्सवाना और जिम्बाब्वे की हाथी आबादी को परिशिष्ट दो में स्थानांतरित कर दिया गया था। दक्षिण अफ्रीका को वर्ष दो हजार में प्राकृतिक रूप से हाथी की मौत और शिकारियों से बरामद हाथी दांत की बिक्री की अनुमति दी गई। इसके बाद कॉप 17 और कॉप 18 में नामीबिया ने परिशिष्ट दो से इन चार देशों की हाथी आबादी को हटाने और हाथी दांत में नियंत्रित और नियमित व्यापार की अनुमति का प्रस्ताव रखा था। इस प्रस्ताव को भी खारिज कर दिया गया। इन देशों का तर्क है कि इनकी हाथियों की आबादी में वृद्धि हुई है और इनका भंडारित हाथी दांत यदि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बेचा जाता है तो इससे आवश्यक राजस्व आएगा, जिससे हाथी संरक्षण और समुदायों को प्रोत्साहित किया जा सकता है। आपको बता दें कि cites एक अंतर्राष्ट्रीय समझौता है। यह कन्वेंशन उन्नीस सौ पचहत्तर में लागू हुआ था और भारत उन्नीस सौ छिहत्तर से इसका सदस्य बना है। इसके तहत यह सुनिश्चित किया जाता है कि जंगली जानवरों और पौधों के अंतर्राष्ट्रीय व्यापार से प्रजातियों के अस्तित्व को खतरा न पहुंचे। cites के तहत शामिल प्रजातियों के सभी आयात, निर्यात और पुनर्निर्यात को परमिट प्रणाली के माध्यम से अधिकृत किया जाता है। साइट सूची एक विलुप्त होने के खतरे वाली प्रजातियों को सूचीबद्ध करता है। इसके लिए आयात या निर्यात परमिट तभी जारी किए जाते हैं जब मकसद प्राथमिक रूप से वाणिज्यिक नहीं हो। साइट सूची दो में ऐसी प्रजातियां शामिल हैं जो अनिवार्य रूप से विलुप्त होने के खतरे में नहीं हैं, लेकिन इनके व्यापार को सख्ती से विनियमित किया जाना चाहिए। हाथी भारत के सबसे शक्तिशाली सांस्कृतिक और धार्मिक प्रतीकों में से एक है और उन्नीस सौ छियासी में हाथी दांत के घरेलू व्यापार पर भारत ने प्रतिबंध लगा दिया था।